Hey what's up guys, this is Abhishek. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Infinix Hot 9 Pro के बारे में। जी हाँ, आप लोगों को शौक लगा रहेगा। जी हाँ, Infinix आ रहा है दो नए स्मार्टफोन में इंडिया में। Infinix Hot 9 तो आ ही रहा है, बट Infinix Hot 9 Pro करके एक नया स्मार्टफोन इंडिया में होने वाला है लॉन्च। अब Infinix Hot 9 Pro का कुछ भी इन्फॉर्मेशन आपको ऑनलाइन अवेलेबल नहीं मिलेगा, क्योंकि ये एक सरप्राइज़ है Infinix की तरफ से। यहाँ पे जिस तरीके से Infinix S5, Infinix S5 Lite मिलता था, बहुत ही माइन्यूट चेंजेस मिलता था, उसी तरीके से Infinix Hot 9 और Infinix Hot 9 Pro भी यहाँ पे आने वाला है। अब यूजुअली यहाँ पे जो इंडोनेशिया में लॉन्च हुआ है, जो पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है, Infinix Hot 9 ही खाली हुआ है। Hot 9 Pro करके कोई भी वेरिएंट लॉन्च नहीं हुआ है, बट स्पेसिफिकली इंडिया में Hot 9 Pro करके एक नया स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है और Hot 9 भी लॉन्च होने वाला है उसी के साथ। जैसे बताया बहुत ही माइन्यूट चेंजेस रहने वाला है। तो आज की इस वीडियो में मैं वही Infinix Hot 9 Pro के ऊपर बात करने वाला हूँ। अगर आपको भी Infinix Hot 9 Pro के ऊपर पूरा का पूरा इन्फॉर्मेशन जानना है तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर कर देना। तो जैसे कि मैंने बताया फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे Infinix Hot 9 Pro के ऊपर। देखो, Hot 9 Pro का जो भी मुझे ऑफिशियली इन्फॉर्मेशन जो मेरे सोर्स की तरफ से मिला है वो बहुत ज़्यादा मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है, बट एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जो Infinix Hot 9 Pro है और Infinix Hot 9 दो स्मार्टफोन आने वाले हैं। अब Hot 9 और Hot 9 Pro में बहुत ही माइन्यूट यानी कि करीबन 1-2 फीचर्स का गैप रहने वाला है और कुछ भी नहीं, पूरा का पूरा फ़ोन सेम मिलेगा। जिस तरीके से Infinix S5, Infinix S5 Lite में मिलता था, Infinix S5 में हमको 4 कैमरा देखने को मिलता था, Infinix S5 Lite में ट्रिपल कैमरा और Infinix S5 में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी देखने को मिलता था और Infinix S5 Lite में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता था। तो वो बहुत ही माइन्यूट चेंजेस था और 1000 रुपये लेस में मिलता था। उसी तरीके से Infinix Hot 9 और Hot 9 Pro आने वाला है। यहाँ पे देखो, Hot 9 Pro की यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन बता दूँ। देखो, Hot 9 जो आने वाला है फ्रेंड्स इंडिया में और जो Hot 9 Indonesia में और यहाँ पे जो भी पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है वो पंच होल के साथ लॉन्च हुआ है। इंडिया में जो Hot 9 आने वाला है वो आएगा वाटर ड्रॉप डिस्प्ले के साथ। जी हाँ, आप लोगों को ये जान के मतलब थोड़ा हैरानी होगा, बट इंडिया में जो Hot 9 आने वाला है वो आएगा वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ। और शायद मुझे लगता है जो Hot 9 Pro आने वाला है वो शायद मेरे हिसाब से पंच होल के साथ ही आने वाला है। 4GB RAM, 64GB storage, 6.57 inches का HD+ का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। सेम डिस्प्ले दोनों में ही आप लोग को देखने को मिलेगा HD+ का ही Infinix Hot 9 और Hot 9 Pro में। और 4GB RAM जैसे मैंने बता दिया, 64GB आप लोग को देखने को मिलेगा Infinix Hot 9 Pro में। मेरे हिसाब से Hot 9 में भी 4GB 64 ही GB आपको लोगों को देखने को मिलेगा। प्रोसेसर की बात करूँ तो दोनों में सेम प्रोसेसर रहने वाला है। Mediatek Helio A25 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। ऑक्टा कोर बेस्ड प्रोसेसर है यहाँ पे, बोल सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही कम अपग्रेड है Helio P22 के अगर देखा जाए तो। जो P22 हमको मिलता था Infinix Hot 8 में, Hot 9 Pro में हमको देखने को मिलेगा A25। On paper तो ऑब्वियसली वो P22 से थोड़ा सा अच्छा आपको परफॉर्मेंस दे देगा, बट बहुत ज़्यादा भी अगर आप लोग सोचोगे कि परफॉर्मेंस में कुछ तड़कता झड़कता मिल जाए तो वैसा कुछ नहीं मिलने वाला है। बहुत ही नॉर्मल सा आप लोगों को अपग्रेड देखने को मिलेगा। Android 10 operating system के साथ Hot 9, Hot 9 Pro दोनों आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये अच्छी बात है। कैमरा की बात करूँ तो Infinix Hot 9 जो यहाँ पे ग्लोबली लॉन्च हुआ है वो उसमें 4 कैमरा देखने को मिलता है।
मुझे लगता है शायद यही डिफरेंस रहने वाला है, एक वाटर ड्रॉप नॉच वाला और एक कैमरा वाला। यहाँ पे Infinix Hot 9 Pro में 4 कैमरा आपको देखने को मिलेगा। कैमरा ऑप्टिक्स अभी तक पता नहीं चला है। Hot 9 में मुझे लगता है 3 ही ऑप्टिक्स देंगे और साथ ही में फ्रंट कैमरा Infinix Hot 9 और Hot 9 Pro का दोनों का ही मुझे लगता है सेम होने वाला है, 8 मेगापिक्सल। अगर सेम नहीं होगा तो Hot 9 Pro का शायद 16 मेगापिक्सल हो सकता है और Infinix Hot 9 का 8 मेगापिक्सल हो सकता है, बट ऑफिशियली मुझे लगता है कि दोनों का ही 8 मेगापिक्सल आएगा। बैटरी की बात करूँ तो दोनों में ही 5000 mAh का बैटरी बैकअप आपको लोगों को देखने को मिलेगा। एडाप्टर 10 what का ही आप लोग को देखने को मिलेगा या फिर 18 वॉट दे सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता 18 वॉट आएगा क्योंकि ये एक बजट सेगमेंटेड स्मार्टफोन है, तो 10 वॉट का ही अडेप्टर देखने को मिलेगा। देखो ओवरऑल बात की जाए Infinix Hot 9 Pro और Hot 9 में डिफरेंस क्या रहने वाला है, तो वही एक वाटर ड्रॉप नॉच मुझे लगता है और कैमरा में ऑप्टिक्स में डिफरेंस रहने वाला है। बाकी मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता है कि Hot 9 Hot 9 Pro में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहने वाला है। Hot 9 Pro का कुछ स्पेसिफिकेशन जो कंफर्म है वो डिस्प्ले आप लोग को पंच होल देखने को मिलेगा, 464 GB RAM देखने को मिलेगा और शायद 4 कैमरा का ऑप्टिक्स देखने को मिलेगा। तो ये Hot 9 Hot 9 Pro के ऊपर वीडियो मैं बहुत ही जल्दी आप लोगों को कंफर्मेशन के साथ वो क्या क्या फीचर स्पेसिफिकेशन रहने वाला वो बताने वाला हूँ। तो उसके लिए वीडियो को फ्रेंड्स लाइक कर दो और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो ताकि आप लोग लेटेस्ट अपडेटेड रहो यहाँ पे मेरी वीडियो से। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बने TechInvent चैनल के साथ बोलती है जय हिंद, पीस आउट।